नमस्कार मैं आपका दोस्ट जेपी आदो आपका जेगे निसनल लीवजमें स्वागत है आएज देख़ें देस और दोनिया की खास खबरें दोस्तों मैं आपका दोस जेपी आदो आपको बता दे कि आज महाराष्ट 24-8-2022 के दिन सुबह में महाराष्ट से एक ऐसी खबर आ गई कि महाराश्ट विधानसवा के बाहर जो महाराश्ट के लीडर हैं जो महाराश्ट सरकार में लीडर हैं और जो विपक्ष के दो थें ये सबी लोग आप पसमे धक्का मुक्की करते नजर हुआ doğru आए और आपको हम दिखाते हैं कि इस बीडियो में देखें अभी आपको हमें वीडियो दिखा रहे हैं उस वीडियो में जो लीडर है जो जन प्रदिनिदी है जो चुन कर जाते हैं जिने जनता अपना नेता कहती है वही अपने आफिस के सामने बिधान सभा महाराष्ट बिधान सभा के सामने धक्का मुक्की फैटिंग करते हुए नज तरीके से वहा के वहाँ का एरिया था वहाँ पे चीक पुकार मचने लगी और नवबत यहां तक की आ गए जो वहां के गाड थे उनको वीज बचाओ करना पड़ा उनको समझोता कराने की नवबत आ गए लेकिन फिर भी महोल वहां का सांत नहीं हुआ ये और कोई लोग नहीं यह वो जिम्मेदार लोग हैं जो माइक पे खड़े हो कर मंच पे खड़े हो करके जनता से कहते हैं कि हम आपको नयाय दिलाने की कोशिस करेंगे हम आपके साथ नयाय करेंगे हम आपको सुविदा देंगे हम आपको प्रोटेक्शन देंगे आपकी हर मुसीबतों का हम जिम्मा उठाएंगे लेकिन जब ये ऐसे जिम्मेदार लोग महाराश्र विदान सभा के बाहर ही जगडा करेंगे लडेंगे तो नयाय कौन देगा हमारा ये सवाल देखिए हमारा ये वीडियो क्यों पिचा हुआ है पह खए हुआ है मुस्त बड़ी आपने देखा ये वीडियो ये वीडियो महाराष्ट विधान सभा के बाहर का है और किस तरीके से दोनो गुट के एक तरफ स्रियम सिंदे गुट के विधायक हैं साथ में उनके विजेपी के हैं विधायक और एक तरफ यमवी है महाराष्ट विकास अगाडी के विधायक जो लीडर थे वो लोग थे एक्स विधायक जो लीडर थे आखिर में मेरा एक सवाल है कि जब इस तरीके से महाराष्ट विधान सभा के बाहर लड़ाई देखने को मिल रही है जगड़े देखने को मिल रहे हैं तो सरकार कैसे चलेगी जनता की रक्षा कैसे करेंगे जब आप जो लीडर है जो नियम को फ विधान सभा के बाहर अगर विधायक सांसल लड़ने लगेंगे तो जनता को नया कौन देगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को भी जरूर प्रेस्कीजेगा